विश्व हिंदू परिषद के साठवें स्थापना दिवस पर प्रखंड जयसिंहनगर में विविध कार्यक्रम आयोजित। स्थापना दिवस के अवसर पर विशाल वाहन रैली का हुआ आयोजन। विश्व हिंदू परिषद के स्थापना दिवस के अवसर पर गत दिवस पूरे देश में विविध कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इसी क्रम में शहडोल ज़िले के प्रखंड जयसिंहनगर में विश्व हिंदू परिषद के स्थापना दिवस के अवसर पर कार्यक्रम जनपद पंचायत के सभागार में रविवार को आयोजित किया गया। जनपद पंचायत के सभागार में आयोजित विश्व हिंदू परिषद के स्थापना दिवस कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि के रूप में संत त्र्यंबकम शरण पोंडी धाम उपस्थित हुए। कार्यक्रम में उपस्थिति जनों को संबोधित करते हुए कहा कि भारत की कुछ आबादी देश को अपनी भूमि नहीं मानती और इस भूमि पर रहकर यहाँ का अन्य जल खाकर दूसरे राष्ट्र का गुणगान करती है। ऐसे लोग देश में दीमक के समान हैं। ऐसे लोगों से होशियार रहने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा, विहिप का लक्ष्य अपने साठ वर्ष पूर्ण होने पर हर गाँव, नगर, मोहल्ले और प्रत्येक हिंदू के घर तक पहुँचना व समाज को जागरण करना है। आज के इस विहिप स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता नगर के प्रतिष्ठित व्यवसायी सीता प्रसाद पांडे ने की। कार्यक्रम के मुख्य वक्ता खंड कार्यवाह आरएसएस ने कहा कि विश्व हिंदू परिषद निरंतर हिंदू समाज के लिए काम कर रहा है। विश्व हिंदू परिषद ने कई आंदोलन किए जिसमें राम मंदिर एक प्रमुख आंदोलन रहा। कार्यक्रम का संचालन राजीव द्विवेदी ने किया। स्थापना दिवस कार्यक्रम में आए हुए सभी हिंदू भाइयों बहनों का तिलक लगा के स्वागत बंधन करने में प्रखंड के उपाध्यक्ष धनंजय शर्मा, नितिन पांडे, प्रखंड उपाध्यक्ष प्रखंड सेवा प्रमुख राजेंद्र शुक्ला ने सहभागिता निभाया। कार्यक्रम के उपरांत बजरंग दल संयोजक विजय शुक्ला के अगुवाई में बाइक रैली का कार्यक्रम भी किया गया। कार्यक्रम में विश्व हिंदू परिषद के जिला अध्यक्ष गोविंद सिंह, महेश भाई साहब ने भी स्थापना दिवस में विहिप के लक्ष्य एवं उपलब्धियों की जानकारी दी। इसके पश्चात प्रखंड जयसिंहनगर के अध्यक्ष सुरेंद्र शुक्ला ने सबका धन्यवाद करते हुए कार्यक्रम के समापन की घोषणा की। विश्व हिंदू परिषद के स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम के बाद बाद बजरंग दल के कार्यकर्ताओं के द्वारा विशाल बाइक रैली का आयोजन भी किया गया। ये बाइक रैली जनपद परिसर से शुरू होकर के मुख्य मार्ग होते हुए बस स्टैंड से गुजरते हुए बंधा बाजार से होते हुए जनकपुर रोड पहुँची, जिसमें भारी संख्या में विहिप के कार्यकर्ता, बजरंग दल के कार्यकर्ता, नगर के हिंदू भाई बहन सम्मिलित हुए।